Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ आपकी इस सीरीज़ को कंटिन्यू करता हूं और आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। और कुछ लोगों की शिकायत होगी कि सर आपने ये क्वेश्चन के आंसर जो है वो हाईलाइट क्यों कर दिए हैं। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि यह एक रिवीजन बैच है, ठीक है। आप समझ रहे हैं कि एग्ज़ाम जो है आपके नज़दीक आ चुका है, ठीक है। तो यह एक रिवीजन बैच है, इसलिए मैंने इसलिए हाईलाइट किया है कि आपका टाइम कम वेस्ट हो और आपको आंसर पहले पता चल जाए तो आप मतलब उस क्वेश्चन को आप अच्छी तरीके से कंठस्थ कर सकें, ठीक है। तो बिना देरी की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज के फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पीलिया जो है वो किस शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, ठीक है। पीलिया जो है वो शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, तो हम बात करेंगे यकृत को, यकृत को, ठीक है, यकृत को। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? डॉक्टर जाकिर हुसैन जो हैं वो किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका तबला से, ठीक है। तबला से संबंधित हैं जाकिर हुसैन। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। लोकनायक किसका उपनाम है? लोकनायक जो है वो किसका उपनाम है? इसे मैंने आगे की एक कुछ प्रैक्टिस सेट में आपको दो तीन बार इस क्वेश्चन को रिवीजन कराया है, तो बस वही क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका जयप्रकाश नारायण को, ठीक है। जयप्रकाश नारायण का जो उपनाम था वो लोकनायक था, ठीक है। लोकनायक के नाम से जयप्रकाश नारायण को जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं आपका, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका द हेग में, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय स्थित है द हेग में। अब बताइएगा कि द हेग किस देश में स्थित है, ठीक है, द हेग किस देश में स्थित है? तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, साइलेंट वैली कहाँ पर स्थित है? साइलेंट वैली कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका केरल में स्थित है, ठीक है। साइलेंट वैली केरल में स्थित है। अब बात आती है कि फूल, फूलों की घाटी किसे कहा जाता है? तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि फूलों की घाटी मतलब फ्लावर वैली कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे पहले नोबेल पुरस्कार के विजेता कौन थे? सबसे पहले नोबेल पुरस्कार के विजेता कौन थे? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर सबसे पहले नोबेल पुरस्कार विजेता थे। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Option number D correct answer हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आर के लक्ष्मण कौन हैं? आर के लक्ष्मण कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो एक कार्टूनिस्ट हैं, ठीक है। कार्टूनिस्ट, आर के लक्ष्मण एक कार्टूनिस्ट हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Option number B correct answer हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक सूचना दे देता हूँ, इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि फ्रेंड्स यदि आप नए हो तो चैनल को subscribe करिएगा, बेल आइकन को क्लिक करिएगा, जैसे वीडियो अपलोड को सबसे पहले आप तक पहुंचे। और आपने अभी तक मेरी ट्रिक वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाइएगा, जी के ट्रिक के नाम से एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, तो उसे आप वॉच करिएगा, आपका बहुत कुछ उस वीडियो से क्लियर होने वाला है, ठीक है। तो आर के लक्ष्मण कौन थे? तो ये थे आपके कार्टूनिस्ट, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स मैं बता दूं आपको कि महिला दिवस मनाया जाता है आपका 8 मार्च को, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आपका 8 मार्च को मनाया जाता है। अब बात आती है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, वो तो 8 मार्च को मनाया जाता है। अब जो है दिवस, मैंने दिवस के ऊपर भी एक वीडियो बना रखी है, कॉमन वीडियो है, ठीक है, तो आप उसे वॉच करिएगा जाके और देखिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 8 मार्च। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पारा किस रसायन का नाम है? पारा किस रसायन का नाम है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है, पारा का क्या रासायनिक नाम है, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि पारा का रासायनिक नाम क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका क्विक सिल्वर, ठीक है। क्विक सिल्वर के नाम से पारा को जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और देखा है कि जितने भी प्रैक्टिस सेट मैंने लगाए हुए हैं, कॉमन छाटे हुए हैं, उनमें ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला है। तो इल्तुतमिश की बेटी का नाम क्या था? इल्तुतमिश की बेटी का नाम क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी का नाम था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पंजाब में कौन सी फसल सबसे ज़्यादा की जाती है? पंजाब में कौन सी फसल सबसे ज़्यादा की जाती है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका गेहूं, ठीक है। गेहूं की फसल पंजाब में सबसे ज़्यादा की जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अभिज्ञान शकुंतलम के रचयिता कौन थे? अभिज्ञान शकुंतलम के रचयिता कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका कालिदास। कालिदास अभिज्ञान शकुंतलम के रचयिता थे। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका विटामिन के, यहाँ पे के आप वो वाला मत समझिएगा, ये अल्फ़ाबेट वाला के है, ठीक है। तो विटामिन के किसके लिए अच्छा होता है? विटामिन के किसके लिए अच्छा होता है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका रक्त का थक्का जमाने के लिए, ठीक है। रक्त का थक्का जमाने के लिए विटामिन के अच्छा होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। शुक्र ग्रह को किस नाम से जाना जाता है? शुक्र ग्रह को किस नाम से जाना जाता है? तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इस पर डबल नहीं ट्रिपल स्टार लगा लीजिए कि शुक्र ग्रह को किस नाम से जाना जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका उपयुक्त सभी। अब उपयुक्त सभी का मतलब है कि भोर का तारा, सांझ का तारा और पृथ्वी की बहन, ठीक है। तो और यहाँ पे एक नाम और है आपका सबसे चमकीला ग्रह, सबसे चमकीला ग्रह आपका शुक्र ही है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं आपका, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नील नदी, ठीक है। नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात आती है कि सबसे ज़्यादा विस्तृत लंबी नदी कौन सी है, ठीक है, सबसे ज़्यादा विस्तृत लंबी नदी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका अमेजन नदी, ठीक है। अमेजन नदी सबसे ज़्यादा विस्तृत नदी है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि भारत की आत्मा गाँव में निवास करती है, किसने कहा? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत की आत्मा जो होती है वो किस गाँव में निवास करती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका जयप्रकाश नारायण ने कहा है कि भारत की आत्मा गाँव में निवास करती है, तो ये कथन किसका है? जयप्रकाश नारायण का। तो ऑप्शन नंबर बीस का, इसका बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जोरा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका राजस्थान राज्य का, ठीक है। राजस्थान राज्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सती प्रथा का अंत किसने किया? ठीक है, सती प्रथा का अंत किसने किया? तो इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सती प्रथा का अंत किसने किया? सती प्रथा का अंत किसने किया? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, ठीक है। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने आपका सती प्रथा का अंत किया, तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जीवाणुओं द्वारा कौन सा रोग होता है? जीवाणुओं द्वारा कौन सा रोग होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका निमोनिया रोग, ठीक है। निमोनिया रोग जीवाणु के द्वारा होता है, तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संसार में सबसे बड़ी स्वच्छ पानी की झील कौन सी है? संसार में सबसे बड़ी स्वच्छ पानी की झील कौन सी है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सुपीरियर झील, ठीक है। सुपीरियर झील संसार की सबसे स्वच्छ पानी की झील है, तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सोल्डर किस मिश्र धातु का मिश्रण है? सोल्डर जो है वो किस मिश्र धातु का मिश्रण है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका टीन और लेड का, ठीक है। टीन और लेड का मिश्रण है सोल्डर मिश्र धातु, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संयुक्त राष्ट्र संघ के स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? संयुक्त राष्ट्र संघ के स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पाँच, ठीक है। पाँच स्थायी सदस्य हैं और दस अस्थायी सदस्य हैं, ठीक है। इसमें टोटल पंद्रह सदस्य हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मिल्खा सिंह को किस नाम से जाना जाता है? मिल्खा सिंह को किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका फ्लाइंग सिख के नाम से, ठीक है। फ्लाइंग सिख के नाम से मिल्खा सिंह को जाना जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, शुक्र और मंगल के बीच में कौन सा ग्रह स्थित है? शुक्र और मंगल के बीच में कौन सा ग्रह स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पृथ्वी, ठीक है। पृथ्वी शुक्र और मंगल के बीच में स्थित ग्रह है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड subscribe करेगा। और इस वीडियो का लाइक रखते हैं हम हंड्रेड लाइक, ठीक है, हंड्रेड लाइक आज से मैं टारगेट दूंगा आपको हंड्रेड लाइक करने का। यदि लाइक यदि subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ जाके चैनल को subscribe करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा, जिससे जैसे वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुँचे और आप उस वीडियो को आसानी से देख सकें, ठीक है। तो वीडियो में थोड़ा बता दूं कि थोड़ा नॉइस होता है क्योंकि घर में वीडियो बनानी पड़ती है, कोई मेरे पास स्टूडियो नहीं है, तो थोड़ा बहुत आप लोग भी कोऑपरेट करिएगा, ठीक है। तो चलते हैं, जय हिंद जय भारत। आप इसी तरीके से मेहनत करते रहिए और एक बार आपको ज़रूर सफलता मिलेगी।